हाँ जी दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री कृष्णा। क्या हाल चाल आप सभी के? तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे आर्मी अग्निवीर के टॉप 100 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। और जिन दोस्तों ने सेशन में आ चुके हैं, जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिएगा, सेशन को शेयर कर दीजिएगा और सेशन में जल्दी से कमेंट बॉक्स में जो है जय हिंद जय भारत लिख दीजिएगा। तो दोस्तों आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। आज हम डिस्कस करेंगे आर्मी अग्निवीर के टॉप 100 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें से आज जो आपके लिए टारगेट रहेगा कितने क्वेश्चन का, 98 प्लस क्वेश्चन का क्या रहेगा टारगेट आपका रहेगा, जिसमें आप सभी के लिए सभी क्वेश्चन जो रहेंगे एक प्रकार के रट्टा मार क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें आपको बस रट्टा मारना है। यहां से आपके एग्जाम में 3 से 4 क्वेश्चन आपके 100% पूछे जाएंगे। चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। जिन दोस्तों ने सेशन को लाइक नहीं करा है जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, सेशन को शेयर कर दीजिएगा। पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन सुनिएगा, और जिन दोस्तों ने जल्दी से कमेंट बॉक्स में लाइक नहीं लिखा है जल्दी से कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय भारत लिख दीजिएगा। पहला क्वेश्चन सुनिएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन बोलता है निम्नलिखित में से कौन सा बांध बंगाल राज्य में स्थित है? इनमें से कौन सा डैम जो है कहां वेस्ट बंगाल में आपका स्थित है? ऑप्शन सुनिए ध्यान से, फरका दामोदर नदी घाटी, मयूराक्षी परियोजना या फिर उपभोक्ता सभी। तो ध्यान से सुनिएगा, जो भी आपके डैम होते या फिर प्रोजेक्ट होते हैं ये एक राज्य में नहीं होते, मैक्सिमम ये 2 से 3 राज्य में होते। अगर एक राज्य देखने को मिले तो कमेंट बॉक्स में नहीं बनी बताना कि ये इस राज्य में था, ये इस राज्य में था। और याद रखिएगा मैक्सिमम आपके वही एग्जामिनर जो है वही क्वेश्चन पूछता है जो कंफर्म होता है। जैसे मैं बात करूं आपकी फरका परियोजना की, ठीक है, फरका परियोजना आप सभी को पता है वेस्ट बंगाल में स्थित है और वेस्ट बंगाल के साथ जो है किसी राज्य के साथ नहीं लगता, तो ऐसे ही एग्जाम में पूछता है। और थोड़े से ध्यान से देखोगे तो फरका परियोजना या फिर जितनी प्रोजेक्ट आपके होते हैं उनमें जो है 10% एग्जाम में पूछे जाते हैं कि कौन सी परियोजना कौन से राज्य में स्थित है। 90% ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है कि यह परियोजना जो है कौन सी नदी पर स्थित है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, ये तीनों के तीनों क्या है, बांध या फिर परियोजना जो है फरका, दामोदर या फिर मयूराक्षी जो है ये सभी कहां स्थित है? वेस्ट बंगाल में आपके स्थित है। चलिए क्वेश्चन नंबर 2 सुनिएगा, फरका परियोजना किस नदी पर स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2019, 20, 21 में पूछे जाना वाला क्वेश्चन। जल्दी से क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर बताइए, फरका परियोजना कौन सी नदी पर स्थित है? बिल्कुल सही दोस्तों, कौन सी नदी पर आपकी दोनों, क्या गंगा और भागीरथी नदी दोनों नदियों पर निर्मित है। Option number B, option number C, option number C बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिएगा क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने क्वेश्चन है, काकरापारा परियोजना किस राज्य में स्थित है? In which state is the Kakrapar project located? Option जल्दी से बताइएगा, ऑप्शन डिस्कस नहीं करेंगे, सीधा जो मैं राइट आंसर डिस्कस करूंगा। जल्दी से क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर बताइए, काकरापारा परियोजना कौन से राज्य में स्थित है? बिल्कुल से दोस्तों कहां पर स्थित है? गुजरात राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। हाँ जी दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। क्वेश्चन है, काकरापारा बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना किस नदी पर निर्मित है? किस नदी पर निर्मित है? जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर क्या रहेगा? हाँ जी दोस्तों, बिल्कुल सही, कौन सी नदी? ताप्ती नदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उकाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? On which river is Ukai project located? Option सुनिएगा, जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर पांच का राइट आंसर क्या रहेगा? उकाई परियोजना कौन से राज्य में? बिल्कुल से कहा ताप्ती नदी पर स्थित है। और ये कौन से राज्य? गुजरात। कहां पर? माफ कीजिएगा, कौन से राज्य में? गुजरात राज्य में आपकी स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, उकाई परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बता चुका हूं। उकाई परियोजना कौन से राज्य में स्थित है? आपकी गुजरात राज्य में आपकी स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, माही परियोजना किस राज्य में स्थित है? In which state is Mahi project located? Option आपके सामने है, जल्दी से राइट आंसर बताइए क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन है, ज्यादा टाइम मैं वेस्ट नहीं करूंगा, सीधे जो है हम क्वेश्चन और आंसर डिस्कस करेंगे। अगर टाइम चाहिए होगा तो वीडियो को रोक कर या फिर थोड़ी सी स्लो करके भी आप देख सकते हो। तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, क्या माही परियोजना कहां पर स्थित है? बिल्कुल सही, कहां? गुजरात राज्य, माफ करिए गुजरात में आपकी स्थित है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने, और याद भी रख लीजिएगा, जो माही परियोजना जो है ये कौन सी नदी पर निर्मित है? माही नदी पर आपकी बनी हुई है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने क्वेश्चन है, महानदी डेल्टा परियोजना किस नदी पर निर्मित है? On which river is the Mahanadi delta project build in which river? जल्दी से आठ का राइट आंसर बताइए। बिल्कुल सही, किस नदी पर? महानदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर सी, क्या ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने, महानदी का प्रमुख भाग किस राज्य में स्थित है? अब यहां कंफ्यूजन नहीं होइएगा, ठीक है, यहां कंफ्यूजन नहीं होइएगा। महानदी का जो प्रमुख भाग लगता है वो किस राज्य के साथ लगता है? ओडिशा के साथ। किसके साथ? ओडिशा के साथ लगता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, रिहंद परियोजना स्थित है। रिहंद परियोजना कहां पर स्थित है? जल्दी से क्वेश्चन नंबर 10 का राइट आंसर बताइए, कौन से राज्य में स्थित है रिहंद परियोजना? बिल्कुल से दोस्तों कहां पर स्थित है रिहंद परियोजना आपकी? कहां पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में। कहां? उत्तर प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, इडुक्की परियोजना किस नदी पर निर्मित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। इडुक्की परियोजना जो है, यह प्रोजेक्ट है, ये बिल्ड है किस राइवर पर? बिल्कुल से किस राइवर पर? पेरियार। किस नदी पर? पेरियार नदी पर आपका इडुक्की परियोजना स्थित है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा, इडुक्की परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? In which state of India is Idukki project located? Option आपके सामने है, जल्दी से राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल से दोस्तों कहां? केरल राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी बांध किस नदी पर निर्मित है? ऑन माफ कीजिए, किस राज्य, माफ कीजिए, हाँ, किस नदी पर स्थित है? टिहरी डैम लोकेटेड है किस रिवर पर? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 13 का राइट आंसर क्या रहेगा? टिहरी बांध परियोजना जो है कौन सी नदी पर? बिल्कुल सही, भागीरथी नदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है, टिहरी बांध किस राज्य में स्थित है? या माफ कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 30 फिर से रिपीटेड है। क्वेश्चन है, टिहरी बांध परियोजना किस राज्य में निर्मित है? कौन से राज्य में आपकी पड़ती है क्या टिहरी डैम? जल्दी से बताइए। बिल्कुल से कौन सी? उत्तराखंड में। कहा? उत्तराखंड में स्थित है। Option number B R right रहेगा। और टिहरी बांध परियोजना जो है किसी भी राज्य के साथ नहीं, अकेली उत्तराखंड में आपकी पड़ती है। ऐसे क्वेश्चन ही आपके एग्जाम पूछे जाते हैं। जैसे टिहरी बांध आपके एग्जाम में पूछा गया, ये कौन सी नदी पर निर्मित है ये भी पूछा गया, और साथ में ये भी पूछा गया कि कौन से राज्य में स्थित है, क्योंकि इसका कंफ्यूजन नहीं है, ये एक ही राज्य में निर्मित है, तो इसमें एग्जामिनर कंफ्यूजन नहीं करता। कभी दो राज्य होते हैं उनके साथ निर्मित होता है तो एग्जामिनर कोई भी डाल देगा कंफ्यूजन। मैंने पढ़ा होगा गुजरात में, पढ़ वो राजस्थान में रही होगी, ठीक है, या फिर एग्जामिनर ने राजस्थान पढ़ा होगा तो कंफ्यूजन हो जाता है। इसके लिए जो है एग्जामिनर इन क्वेश्चन को कम डालता है, मैक्सिमम क्वेश्चन में डालता है कि कौन सी नदी पर निर्मित है। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, कोयना परियोजना जो कि कोयना नदी पर निर्मित है, यह स्थित है कौन से राज्य में? जल्दी से क्वेश्चन नंबर 15 का राइट आंसर बताइए। कोयना परियोजना कौन से राज्य में स्थित है? बिल्कुल से कहा महाराष्ट्र में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, भीमा परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? Bhima project is located in which state of India? Option आपके सामने है, जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर बताइए। भीमा प्रोजेक्ट जो है ये लोकेटेड है किस रिवर पर? बिल्कुल से कहा महाराष्ट्र में स्थित है। और एक बात का कंफ्यूजन नहीं होना है, ये महाराष्ट्र में स्थित है, साथ साथ में आपका कहां पर? तेलंगाना में। कहां? तेलंगाना में भी स्थित है। तो कंफ्यूजन मत होइएगा और कमेंट में ये भी बात बोलिएगा कि इसका ये होगा उसका ये होगा। ध्यान से देखोगे एक नहीं दो राज्यों में मैक्सिमम जो परियोजनाएं हैं वो दो राज्यों में आपकी निर्मित है। और मैक्सिमम मैं तभी बोल रहा हूं कि मैक्सिमम पूछा जाता है कि कौन सी नदी, कौन सा डैम जो है कौन सी नदी पर निर्मित है। ये क्वेश्चन 90% आपके एग्जाम में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है भीमा परियोजना किस नदी पर निर्मित है? और भीमा परियोजना किस कृष्णा नदी पर निर्मित है? कौन से राज्य में है आपकी कृष्णा रिवर? हाँ ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। भीमा परियोजना जो है आपकी कृष्णा और किसकी? कृष्णा और पावना नदी। क्या कृष्णा और पावना नदी पर, नदी पर निर्मित है? ये दो नदियों पर आपकी निर्मित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है, नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 17 आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 सुनिए। क्वेश्चन नंबर 18 है, सलाल परियोजना किस नदी पर स्थित है? On which river is Salal project build? कौन सी नदी पर निर्मित है? बिल्कुल सही, कौन सी नदी पर? क्या रहेगा राइट आंसर? बिल्कुल सही, क्या चिनाब नदी में निर्मित है। और ये कहां पर पड़ती है? जे एंड के यानी जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यही आपका आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यही है कि साल आपकी सलाल प्रोजेक्ट जो है ये कौन से राज्य में, कौन से राज्य में स्थित है? तो बता दूं कौन, जम्मू कश्मीर में। कहा? जम्मू कश्मीर में आपकी स्थित है। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाथपा झाकड़ी परियोजना जो कि एशिया की सबसे बड़ी परियोजना है, ये किस राज्य में स्थित है? In which state is Nathpa Jhakri या नथापा झाकड़ी परियोजना एशिया बिगेस्ट प्रोजेक्ट लोकेटेड, कौन से राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर क्या रहेगा? नाथप्पा झाकड़ी, ठीक है, नाथप्पा झाकड़ी जो है या झाकड़ी जो है ये कौन से, ठीक है, कौन से राज्य में है? बिल्कुल से कहा हिमाचल प्रदेश में। कहा? हमारे प्यारे हिमाचल प्रदेश में ये स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन आपके सामने है नाथाप्पा झाकड़ी, नाथपा झाकड़ी परियोजना किस नदी पर निर्मित है? यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर बताइए। नाथपा झाकड़ी परियोजना जो है कौन सी नदी, बिल्कुल सी किस नदी पर? सतलुज नदी पर आपकी निर्मित है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 सुनिएगा। 22 है, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर निर्मित है? Bhakra Nangal project is build in which river. अब यहां पर याद रखिएगा, मैं रिवाइज करवा रहा हूं, ना कि आपको कोई टॉपिक या फिर ये करवा रहा हूं, बस आपको अपनी तैयारी पता लग जाएगी कितनी आपकी तैयारी चली हुई है। वीडियो को छोड़ के नहीं, पूरा देख के जाइए, तभी आपको पता लगा कि, कि आपकी तैयारी कितनी अच्छी चली हुई है। यहाँ पर राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, भाखड़ा नांगल परियोजना जो है कौन सी नदी? सतलुज नदी पर आपकी निर्मित है, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है भाखड़ा नांगल परियोजना किस राज्य में स्थित है? अब राज्य पूछा जाए, याद रखिएगा, वैसे भाखड़ा अलग है, नांगल आपकी अलग है, दोनों पूछी जाए तो दोनों पूछी जाए तो दोनों जी पूछी जाती है, हिमाचल प्रदेश में नहीं आती। क्या हिमाचल में नहीं कहा आती है? बिल्कुल सही, कहा पंजाब राज्य में आती है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, सी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है दामोदर घाटी जो कि दामोदर नदी पर स्थित है, यह परियोजना कौन से राज्य में स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर बताइए। बता चुका हूं, जो आपकी दामोदर घाटी परियोजना आपकी कहा वेस्ट बंगाल में स्थित है और वेस्ट बंगाल के साथ साथ जो है कौन से राज्य में पड़ती है? ये आपकी झारखंड राज्य में पड़ती है, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। अब ये क्वेश्चन करवा क्यों रहा हूं? क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं पर थोड़े हाई लेवल के एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? अब हीराकुंड बांध से याद रख लीजिएगा, भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? हीराकुंड बांध है। और ये कौन सी नदी पर निर्मित है? बिल्कुल से कौन सी नदी पर निर्मित है आपकी? कौन सी? बिल्कुल जी, किस नदी पर? महानदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल फौजी भाइयों, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है हीराकुंड बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूजन नहीं करेगा क्योंकि यह जो है एक ही राज्य में स्थित है और ये क्वेश्चन 2018-19 में पूछा गया है। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? हीराकुंड बांध जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? बिल्कुल सही, किस राज्य में स्थित है? ओडिशा में, बिल्कुल सही, ओडिशा राज्य में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। चलिए, तुंगभद्रा परियोजना किस राज्य में स्थित है? In which state is Tungabhadra project located? Odisha, Andhra Pradesh, Andhra Pradesh, Karnataka, Paschim Bengal या फिर बिहार या फिर इनमें से कोई नहीं। अब तुंगभद्रा में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, ये दो राज्यों में आपकी पड़ती है और ये दोनों राज्य जो है आपकी कौन कौन से आते हैं? तुंगभद्रा जो है किसके? आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर बी। क्या? Option number B, Andhra Pradesh और कर्नाटक में ये पड़ती है। और तुंगभद्रा परियोजना जो है कौन सी नदी पर निर्मित है? तुंगभद्रा नदी पर निर्मित है। ये भी याद रख लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है नागा अर्जुन सागर परियोजना किस नदी पर निर्मित है? ये क्वेश्चन 2000 शायद 19 और 20 में पूछा गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नागा अर्जुन सागर परियोजना जो है ये कौन सी नदी पर निर्मित है? जल्दी से 28 का राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ठीक, किस नदी पर? कृष्णा नदी पर। किस नदी पर? कृष्णा नदी पर आपकी निर्मित है। ऑप्शन नंबर सी। क्या ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नागा अर्जुन सागर परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? जल्दी से बताइए, ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन में से राइट आंसर क्या रहेगा? In which state of India is the Naga Naga Arjun Sagar project located? कौन से राज्य में स्थित है? बिल्कुल से कौन से राज्य में स्थित है? कहां पर? तेलंगाना में। कहां पर स्थित है? तेलंगाना में स्थित है। अगर तेलंगाना ऑप्शन में ना दिखे मिले तो आंध्र प्रदेश क्या देखने को मिल सकता है? आंध्र प्रदेश भी आपको देखने में मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी है कोसी परियोजना, ठीक है, कोसी परियोजना किस राज्य में स्थित है? In which state is the Kosi project located? Option आपके सामने है झारखंड, आंध्र प्रदेश, बिहार या फिर ओडिशा। जल्दी से क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर देखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर रहेगा कोसी परियोजना जो है भारत के कौन से राज्य में स्थित है? बिल्कुल सही, किस राज्य में स्थित है? बिहार में स्थित है। इसका भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और कोसी परियोजना जो कौन सी नदी पर स्थित है? कोसी नदी। किस नदी पर निर्मित है? कोसी नदी पर आपकी निर्मित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। क्वेश्चन है सरदार सरोवर परियोजना किस राज्य में स्थित है? जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का राइट आंसर आपका क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, सरदार सरोवर प्रोजेक्ट जो है कौन सी कौन से राज्य में स्थित है? कहां स्थित है? गुजरात राज्य में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन है सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर निर्मित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर बताइए। Sardar Sarovar project is located which river on? Option आपके सामने है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर देखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल से दोस्तों क्या नर्मदा नदी पर निर्मित है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर परियोजना किस नदी पर निर्मित है? 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजन था, पर याद रखिएगा यहाँ चार तीन आपके दिए हुए हैं। सबसे पहले गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर। अगर आपको राणा प्रताप सागर पता होगा तो ये पता है आप सभी को कौन से राज्य में स्थित है, राजस्थान में आपके स्थित है। और ये किस नदी पर निर्मित है? बिल्कुल सही, किस राज्य पर, किस नदी पर? चंबल नदी। बिल्कुल सही दोस्तों, क्या ऑप्शन नंबर सी आपने चंबल राइट आंसर बताया है, बिल्कुल सही, सी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? Which is the longest canal of Uttar Pradesh? Option आपके सामने है, जल्दी से 34 का राइट आंसर बताइए, राइट आंसर क्या रहेगा? सबसे लॉन्गेस्ट कैनल आपकी पूछी गई है किसकी? उत्तर प्रदेश की। बिल्कुल सी दोस्तों शारदा कैनल इसका राइट आंसर रहेगा। और इंदिरा गांधी नहर जो है ये भारत की सबसे बड़ी क्या है, सबसे बड़ी नहर है। क्या है? सबसे बड़ी नहर है। ये 2021 में क्वेश्चन आपका पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन आपके सामने है, थीन बांध डैम या फिर थीन डैम परियोजना जो कि रावी नदी पर निर्मित है, ये कौन से राज्य में स्थित है? जल्दी से बताइएगा। थीन डैम प्रोजेक्ट जो है ये लोकेटेड है कौन से राज्य में है? जल्दी से 35 का राइट आंसर बताइए। बिल्कुल से दोस्तों कौन सी नदी? पंजाब, माफ कीजिएगा रावी नदी, और कौन से राज्य में स्थित है? पंजाब राज्य में आपका स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी थी? जब भारत आजाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद जो है पहली परियोजना कौन सी बनाई गई थी? बिल्कुल से कौन सी? दामोदर घाटी परियोजना जो है ये क्या है? ये स्वतंत्र भारत की इंडिपेंडेंट इंडिया की पहली क्या है, क्या है पहला प्रोजेक्ट है या फिर कह सकते हैं पहली बहुउद्देशीय परियोजना है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है हरित क्रांति डैश से संबंधित है, ग्रीन रेवोल्यूशन संबंधित है किससे, और भारत में श्वेत क्रांति का जनक किसे माना जाता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और हरित क्रांति की भी बात की जाए तो खाद्य उत्पादन या फिर गेहूं, बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर डी गेहूं इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है श्वेत क्रांति निम्न में से किससे संबंधित है? White revolution is related to which of the following? Option आपके सामने है, बताने की जरूरत नहीं पड़ेगा। दूध सफेद आपकी श्वेत क्रांति किससे रहेगी? बिल्कुल ठीक, इससे मिल्क प्रोड्यूशन यानी दूध उत्पादन से आपकी रहेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है नीली क्रांति किससे संबंधित है? What is the blue revolution related? जल्दी से क्वेश्चन नंबर 39 का राइट आंसर बताइए। नीली क्रांति संबंधित है किससे? ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइएगा। बिल्कुल सही किससे? मत्स्य उत्पादन या फिर मत्स्य पालन से आपकी क्या संबंधित थी? ब्लू रेवोल्यूशन संबंधित थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पीली क्रांति किससे संबंधित है? येलो रेवोल्यूशन जो थी, ठीक है, येलो रिवोल्यूशन जो थी ये संबंधित थी आपकी किससे संबंधित थी? जल्दी से राइट आंसर बताइए, ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से राइट आंसर बताइए। राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही किससे? तिलहन से आपकी संबंधित थी। Option number A oil seed इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए 41 आपके सामने क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत की पूछा जाए तो आप सभी को पता है गंगा इसका राइट आंसर रहेगा। 25 क्या 25 आप याद रख लो, 25 25 किलोमीटर इसकी टोटल लंबाई है। और जब भी पूछा जाए विश्व की सबसे लंबी नदी, बिल्कुल सी क्या Nile river, option number A इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? वर्ल्ड लार्जेस्ट रिवर है कौन सी? बिल्कुल सी कौन सी? अमेज़न। कौन है? अमेज़न है। ऑप्शन नंबर ए राइट और रहेगा। चलिए जल्दी से क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़िए, क्वेश्चन है विश्व का सबसे बड़ा महासागर। अब ध्यान सुनिएगा, पृथ्वी का सबसे बड़ा समुद्र है। यहाँ पर यहाँ पर कंफ्यूजन मत होना, बस कंफ्यूजन नहीं होना। यहाँ महासागर नहीं बोला हुआ है, सागर आपका पूछा हुआ है या समुद्र आपका पूछा हुआ है। सबसे बड़ा समुद्र कौन सा है? दक्षिणी चीन सागर। क्या साउथ चाइना सी जो है ये सबसे बड़ा सागर है। ऑप्शन नंबर बी आपका रहेगा, प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। जैसे याद रख लो, द्वीप, महाद्वीप, एशिया एक महाद्वीप है, ग्रीनलैंड एक द्वीप है, बस कंफ्यूजन नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, डैश विश्व का सबसे छोटा पक्षी है। कल ही हमने डिस्कस करा था साइंस की क्लास में, हमिंग बर्ड जो होता है सबसे छोटा पक्षी होता है। साथ में ये क्या होता है? साथ में आपका जो होता है ये पीछे उड़ने वाला क्या होता है? पीछे को उड़ने वाला आपका पक्षी होता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, विश्व का सबसे लंबी सहायक नदी है कौन सी? और याद रखिएगा यह नदी जो है अमेज़न नदी की सहायक नदी है। सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी यानी राइवर आपकी पूछी है, सहायक नदी पूछी गई है, कौन सी आपकी? बिल्कुल सी दोस्तों कौन सी? मेडीरा। क्या है? मेडीरा जो है, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही, मेडीरा जो है आपकी ये विश्व की सबसे बड़ी क्या है? सबसे बड़ी सहायक नदी है। और ये किस नदी की? अमेज़न की। किसकी? अमेज़न की सबसे बड़ी सहायक नदी है। चलिएगा बार बार फंसना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस आपके सामने क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी सहायक नदी है। ये तो क्वेश्चन पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है विश्व का सबसे लंबा महाद्वीप, सबसे बड़ा, माफ कीजिएगा, सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? बिल्कुल सही, कौन? हमारा एशिया जो है ये विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? इसमें भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, सबसे बड़ा एशिया, सबसे छोटा क्या? ऑस्ट्रेलिया, बिल्कुल सही, क्या? ऑप्शन नंबर ए ऑस्ट्रेलिया इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन बोलता है कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन है? बिल्कुल सही, क्या? पैसिफिक ओशन या फिर प्रशांत महासागर से इसे हम जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है संसार का सबसे गहरा महासागर या फिर विश्व का सबसे गहरा महासागर पूछा जाए तो दोनों का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, दोनों ही एक राइट आंसर है। क्या? पैसिफिक ओशन, बिल्कुल सही, क्या? प्रशांत महासागर इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, जल्दी से क्वेश्चन नंबर 50 का राइट आंसर बताइए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? बिल्कुल सही, कौन? रशिया इस नाम से हमें जानते हैं, पड़ोसी नहीं है हमारा, पर एक अच्छा दोस्त भारत का एक इलाके आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब रशिया इंपॉर्टेंट भी इसलिए है, 15 जनवरी और इस वाले में एग्जाम में तो पूछा नहीं गया, यूक्रेन रशिया का युद्ध पता है, एग्जाम में जरूर पूछेगा यहां से क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन को बताइएगा विश्व का सबसे छोटा देश जो कि क्षेत्रफल में है आपका 2021 में क्वेश्चन पूछा गया है, नोट कर लीजिएगा क्वेश्चन को, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये साइन जो होता है, ठीक है, ये साइन जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का होता है, क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा बिल्कुल सही दोस्तों, आप सभी जो है पता है सभी को आपको क्या, वेटिकन सिटी, वेटिकन सिटी जो है सबसे छोटा देश है, सबसे छोटा देश है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? Which is the country with most population? बस एक ही याद आता है, कौन? हमारा प्यारा पड़ोसी देश चाइना। क्या चाइना जो है ये पॉपुलेशन में नंबर वन पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से सर्वाधिक निर्वाचन संख्या वाला देश कौन सा है? अब सबसे ज्यादा निर्वाचन यानी इलेक्टर्स आपके यानी लार्जर नंबर ऑफ इलेक्टर्स, तो राइट आंसर क्या रहेगा? सबसे अधिक जनसंख्या चाइना, सबसे अधिक निर्वाचन पूछा जाए, ठीक है, निर्वाचन आपका पूछा जाए तो कंफ्यूजन नहीं होना है, हमारा प्यारा भारत बिल्कुल सही क्या ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। और ये क्वेश्चन 2020 में शायद पूछा गया, 20 या 21 में ही पूछा गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन है विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है? हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी आपकी पूछी गई है, इंडिया, रशिया, चाइना या फिर मोनाको। अब यहां पर आपको कंफ्यूजन होना चाहिए, भारत, रशिया, चाइना, अब रशिया तो इसका राइट आंसर हो नहीं सकता, ठीक है। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन किसकी है? चाइना की है, पर इसमें ही कंफ्यूजन मत होना, यहाँ जनसंख्या घनत्व पूछा गया है ना कि जनसंख्या। घनत्व में सबसे अधिक कौन? बिल्कुल सही कौन? मोनाको है, ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, विश्व का सर्वाधिक आबादी वाला नगर कौन सा है? यानी ऐसी सिटी आपको बतानी है जिसकी जनसंख्या जो है विश्व में सबसे अधिक है। राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही क्या टोक्यो जापान इसका राइट आंसर रहेगा, और जापान की कैपिटल भी क्या है? टोक्यो है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है विश्व का सर्वाधिक सीमाओं वाला देश कौन सा है? यानी सबसे ज्यादा बाउंड्रीज या फिर इंटरनेशनल बाउंड्री जो है किस देश के साथ लगती है? किसके साथ? हमारे प्यारे पड़ोसी चाइना के साथ लगती है। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? The world largest island. Option आपके सामने क्वेश्चन बता चुका हूं, 2021 में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब भी जब भी विश्व का सबसे बड़ा द्वीप पूछा जाए तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ठीक क्या इंडोनेशिया, माफ कीजिए क्या ग्रीनलैंड, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है? सबसे बड़ा प्रायद्वीप है कौन? अरब का प्रायद्वीप। अब याद रखिएगा द्वीप अलग होता है, प्रायद्वीप अलग होता है, तो सबसे बड़ा प्रायद्वीप आप जैसे जब भी पूछेगा तो क्या अरब का प्रायद्वीप जो है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी, क्या ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, अरब का प्रायद्वीप जो है ये सबसे बड़ा प्रायद्वीप है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा? यहाँ द्वीप समूह की बात हो रही है, सबसे बड़ा द्वीप समूह है आपका, जल्दी से राइट आंसर बताइएगा। बिल्कुल से क्या इंडोनेशिया, क्या इंडोनेशिया ऑप्शन, हाँ बिल्कुल से इंडोनेशिया ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्या इंडोनेशिया इसका राइट आंसर आपका रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 60 आपके सामने, सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? Which is the largest delta? Sundarban delta, Mahanadi, Godavari नदी डेल्टा या फिर कावेरी नदी डेल्टा। और जब भी आपसे सबसे बड़ा डेल्टा पूछा जाए तो सुंदरबन डेल्टा, बिल्कुल सही, सुंदरबन डेल्टा जो है पश्चिम बंगाल में, बिल्कुल सही। और ये किस नदी? गंगा नदी। और ठीक है, आपको बताना गंगा नदी के साथ साथ जो है किस नदी के साथ जो है सुंदरबन डेल्टा जो है सबसे बड़ा डेल्टा आपका विश्व का, भारत का नहीं विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा बनाता है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है विश्व की सबसे बड़ी नहर कौन सी है? Which is the world largest canal? विश्व की सबसे बड़ी नहर पूछा जाए तो कौन सी? बिल्कुल सी कौन सी आपकी स्वेज नहर जो है विश्व की सबसे बड़ी नहर है। और भारत की पूछा जाए तो क्या, क्या इंदिरा गांधी, क्या इंदिरा गांधी जो है, ठीक है, इंदिरा गांधी कैनल जो है सब विश्व की सब, भारत की क्या, भारत की सबसे बड़ी कैनल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है विश्व की सबसे बड़ी झील कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व की लार्जेस्ट लेक आपकी कौन सी है? बिल्कुल सी कौन सी? कैस्पियन सागर, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। आपको बताना है, क्वेश्चन आपसे है अब कि भारत की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील कौन सी है, कहां स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है, बिल्कुल सही। और कौन सी है? राइट आंसर बताइएगा। यहां पर राइट आंसर क्या रहेगा? सुपीरियर। क्या? बिल्कुल सही, क्या सुपीरियर झील जो है ये विश्व की सबसे बड़ी ताजे पानी की झील है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? डीपेस्ट लेक आपकी पूछी है, वर्ल्ड की सबसे डीपेस्ट लेक कौन सी है? बिल्कुल सही, कौन सी, कौन सी है आपकी? जल्दी से बताइएगा। बिल्कुल सही, कौन सी? बेकोल। कौन सी रहेगा? बेकोल झील जो है विश्व की सबसे गहरी झील है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील कौन सी है? Which is the highest lake in the world? Option आपके सामने है, जल्दी से इसका राइट आंसर बताइए। इसका राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? क्या पूछा हुआ है? विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित कौन सी है? बिल्कुल सही, कौन? टिटिकाका। टिटिकाका लेक जो है विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित, क्या विश्व की सबसे ऊंचाई पर स्थित लेक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व में सबसे बड़ा लैंगून कौन सा है? लैंगून या सबसे खारी, सबसे खारी झील आपकी कौन सी है? मेरे ख्याल से लैंगून ऐसा ही होता है। विश्व का सबसे बड़ा लैंगून कौन सा है? लेगोआ डोस पेटोस। क्या? लेगोआ डोस पेटोस जो कि कहां स्थित है? ब्राजील देश में स्थित है, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? आपसे पूछूंगा, अगर बताना है जरूर बताना है। क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? जल्दी से राइट आंसर इसका बताइएगा। और यहां पूछा हुआ कि विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? बिल्कुल सही, कौन सा? एंजल जलप्रपात, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सर्वाधिक या फिर सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? Which is the highest mountain peak on the earth? Option है मोना के, माउंट एवरेस्ट जिसे हम सागर माथा भी कहते हैं, तिब्बत, माफ कीजिए तिब्बत में नहीं, नेपाल में इसे सागर माथा भी कहा जाता है, जरूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और दूसरा याद रखिएगा कंचनजंगा, कंचनजंगा जो है भारत की सबसे ऊंची चोटी है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी बिल्कुल सही माउंट एवरेस्ट है। सागर माथा रखिएगा, सागर माथा मेरे ख्याल से जो है बीस या उन्नीस में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है विश्व की सबसे ऊंची पर्वतमाला कौन सी है? अब सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, चोटी कहां पर स्थित है? बिल्कुल सही, किस पे? हिमालय पर स्थित है। तो सबसे ऊंची चोटी होगी किस पर होगी? सबसे ऊंचे पर्वत पर भी होगी, बिल्कुल सही, क्या? हिमालय, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सी विश्व की सबसे लंबी पर्वतमाला है? Most important question, longest mountain range आपकी पूछी गई है। राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, क्या? एंडीज पर्वत सबसे लॉन्गेस्ट पर्वत है। और ये कौन से देश में स्थित है? जल्दी से 70 का राइट आंसर यहां पर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, क्वेश्चन है विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? Which is the highest plateau in the world? Tibet का पश्चिम पठार, ऑस्ट्रेलिया, दक्कन या फिर पूर्व अफ्रीका का पठार। अब यहां भी कंफ्यूजन मत होइएगा, तिब्बत का पठार पूछा है, पामीर का पठार पूछा जाए, दोनों ही सेम है, दोनों ही क्या है? सेम यानी एक है, और दोनों ही क्या है, माफ कीजिए दोनों फिर से बोल रहा हूं, और ये क्या है? ये विश्व का सबसे ऊंचा पठार है, ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। इसे क्या कहा जाता है? इसे जो है एक और नाम से जाना जाता है, क्या कहा जाता है? इसे जो है रूफ ऑफ द वर्ल्ड भी कहा जाता है। अब दक्कन का पठार कंफ्यूजन मत होइएगा, ये भारत का किसका? भारत का सबसे ऊंचा पठार है। क्या है? भारत का सबसे ऊंचा पठार है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है, संसार का सबसे विशालतम ज्वालामुखी कौन सा है? क्या सबसे लार्जेस्ट वोल्केनो आपका पूछा हुआ है, ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से 72 का राइट आंसर बताइए। संसार का सबसे विशालतम ज्वालामुखी है, बिल्कुल सही कौन सा है आपका, कौन सा? मोना लोआ। कौन सा है? मोना लोआ है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? Which is the highest dam in the world, in the world? Option माफ कीजिएगा, भाखड़ा नांगल बांध जो है, ठीक है, भाखड़ा नांगल बांध जो है पहले हुआ करता था, किसके बांध? हीराकुंड बांध से पहले हुआ करता था, भारत का सबसे ऊंचा बांध अब जो है भाखड़ा नांगल बांध है। अब यहां पर कंफ्यूजन मत होइएगा, सबसे गुरुत्वाकर्षण, ठीक है, भारत का सबसे गुरुत्वाकर्षण बांध कौन सा है? यहाँ क्वेश्चन आपका राइट आंसर होगा क्या? भाखड़ा नांगल डैम। और विश्व का सबसे ऊंचा डैम पूछा जाए तो राइट आंसर क्या रहेगा? क्या रहेगा? जिनपिंग। जिनपिंग बांध इसका राइट आंसर रहेगा। और आपको बताना है जिनपिंग जो है कौन देश से संबंधित है? जिनपिंग आपका चाइना देश से, किससे? चाइना देश से संबंधित है। पहले हुआ करता था कोई और जिसकी लंबाई कितनी थी? 304 मीटर थी, पर अब जो है इसकी लंबाई कितनी है? 305 मीटर है। कितनी मीटर है? 305 मीटर आपकी हो चुकी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है, संसार का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? वर्ल्ड लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म पूछा हुआ है, ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से राइट आंसर बताइएगा। संसार का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है? बिल्कुल सी दोस्तों कौन सा? गोरखपुर का, गोरखपुर यूपी इसका राइट आंसर आपका रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कहां पर स्थित है? सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन आपका पूछा है, बस कंफ्यूजन नहीं होना है। यहाँ राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही, क्या? ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल। क्या? ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल जो कि न्यूयॉर्क में स्थित है। ये विश्व का क्या है? विश्व का सबसे लंबा, क्या सबसे बड़ा, माफ कीजिएगा, सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, शायद 2021 में पूछा गया क्वेश्चन, मुझे याद नहीं है, ठीक है, 2021 या 2020 में क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से राइट आंसर बताइएगा। विश्व का, ये माफ कीजिएगा, विश्व, हाँ, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा? बिल्कुल से कौन सा? माजुली आपका स्थित है। ये कौन से राज्य में स्थित है? मणिपुर में, मेरे ख्याल से मुझे जब तक याद है मणिपुर राज्य में स्थित है। आपको बताना है ये कौन से राज्य में नहीं, कौन सी नदी पर आपका बहता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है, विश्व की सबसे ऊंची सड़क कौन सी है? Which is the highest road in the world? Option आपके सामने है, राइट आंसर सीधा डिस्कस करेंगे। बिल्कुल सी कौन? लेह मनाली मार्ग जो है ये विश्व की क्या है, सबसे ऊंची सड़क है। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सिंह बाला गैंडा किस राष्ट्रीय पार्क में पाया जाता है? जल्दी से बताइएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस, अब याद रखिएगा जब भी मैं पार्क वाली वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, पार्क वाली वीडियो बनाऊंगा तो आज में टाइगर रिजर्व अलग से आते हैं, एक सिंह वाला गैंडा अलग से आता है, और भी जो भी इंपॉर्टेंट आपके होते हैं वो भी क्वेश्चन ऐड करेंगे, पर ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एक सिंह वाला गैंडा कहाँ? काजीरंगा, कहाँ? काजीरंगा नेशनल पार्क में पाया जाता है। और काशी काजीरंगा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? जल्दी से बताइए कौन से राज्य में स्थित है, एक कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे ऊंची राजधानी कौन सी है? हाईएस्ट कैपिटल आपकी पूछी हुई है कौन सी है? बिल्कुल सी कौन सी? ला पास, ठीक है, ला पास या फिर ला पास जो है, ठीक है, ला पास भी कर सकते हो, ठीक है, ला पास जो है जो कि बोलिविया की क्या है, बोलिविया की कैपिटल है, ये विश्व की क्या है, सबसे ऊंची, क्या है, सबसे ऊंची आपकी कैपिटल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले जिन दोस्तों ने सेशन को लाइक नहीं करा जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिएगा, सेशन को शेयर कर दीजिएगा। बहुत ज्यादा मेहनत लगती है, ठीक है, बहुत ज्यादा गला खराब हो जाता है, तो कभी-कभी हमारी सेशन जो है आपकी ना तो नौ बजे सेशन हो पाता है ना सात बजे सेशन हो जाता है। मैं कोशिश करता हूं कि आपका एक ना एक सेशन जरूर हो, तो सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बिल्कुल से दोस्तों क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, सबसे बड़ा रेगिस्तान पूछा हुआ है, बिल्कुल से कौन सा? सहारा डिजर्ट जो है ये विश्व का क्या है, सबसे बड़ा रेगिस्तान है। भारत का एकमात्र रेगिस्तान कौन सा है? थार रेगिस्तान जो है जो कि किस किस देश में पड़ता है? भारत और पाकिस्तान में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? Which is the largest desert in Asia? बस कंफ्यूजन नहीं होना है। अगर पूछा जाए एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, बिल्कुल से कौन सा स्थित है? गोबी मरुस्थल। कौन? गोबी मरुस्थल जो है ये कौन से देश में पड़ता है? गोबी मरुस्थल आपका माफ कीजिएगा, एक तो आपका चाइना में पड़ता है, पर चाइना इसका मेन सोर्स नहीं है। चिली, गोबी मरुस्थल चिली, ठीक है, सच में मुझे याद नहीं आ रहा, ठीक है, तो याद रखिएगा गोबी मरुस्थल जो है ये एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है, ये तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये चाइना के साथ किसी और देश में पड़ता है, बस मुझे याद नहीं आ रहा, ठीक है। आप जरूर कमेंट बॉक्स में इसका राइट बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। क्वेश्चन है, विश्व का सबसे विशाल मंदिर कौन सा है? लार्जेस्ट टेंपल आपका पूछा हुआ है, ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से 82 का राइट आंसर बताइए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे विशाल मंदिर कौन सा है? बिल्कुल सही कोड अंकोर वाट का मंदिर जो है विश्व का सबसे बड़ा मंदिर है। आपको बताना है अंकोर वाट का मंदिर जो है ये कौन से देश में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन है, विश्व की सबसे बड़ी मूर्ति कौन सी है? Which is the largest statue of the world? तो ये क्वेश्चन आपको नहीं पता होना चाहिए, माफ कीजिए नहीं पता मतलब नहीं, आपको इसका आंसर अगर नहीं आता तो आपको जो है क्या करना चाहिए, कुछ नहीं करना चाहिए, पढ़ लो भाई, तो पढ़ लो। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाल की एग्जाम में 15 जनवरी एग्जाम पूछा गया है, मैं 100% बेट लगाता हूँ, ठीक है, 100% की बेट लेता हूँ, आपके 17 अप्रैल वाले एग्जाम में क्वेश्चन जो है 100% पूछा जाएगा। या तो पूछेगा इसकी लंबाई, या पूछेगा किसका है, या पूछेगा कौन से राज्य में स्थित है, या पूछेगा कौन सी कंट्री में है, कंट्री भी पता नहीं होगी तो आप जो है बहुत ज्यादा वीक है। तो ये हमारे भारत में स्थित है। नाम है इसका क्या? Statue of unity. Sardar Vallabh Bhai Patel का ये क्या है? स्टैचू है, जो कि कितना है? 182 मीटर का। कितना? 182 मीटर का आपका ये टोटल है। कौन से राज्य में स्थित है? गुजरात में। कौन से राज्य में स्थित है? गुजरात राज्य में स्थित है। अब ये क्वेश्चन आपके लिए जो कि मैं सिंपल सा पूछ रहा हूं कि आपको बताना है ये जो है स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है यह आपका कौन सी नदी के तट पर स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तुकार एडविन लुटिस द्वारा, एडविन लुटिस द्वारा किस शहर का डिजाइन तैयार किया गया था? ठीक है, अब यह क्वेश्चन कब पूछा गया था? याद होना चाहिए, 16 अक्टूबर वाले एग्जाम में पूछा गया था। बिल्कुल सही, कब? 16 अक्टूबर वाले एग्जाम में पूछा गया था कि एडविन लुइस द्वारा जो है किस शहर का डिजाइन तैयार किया गया था। बिल्कुल सही दोस्तों, किसका? नई दिल्ली का। किसका? नई दिल्ली का डिजाइन किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विश्व का सबसे बड़ा पुस्तकालय है? विश्व का सबसे बड़ा पुस्तकालय यानी सबसे लार्जेस्ट आपकी पूछी हुई है, सबसे लार्जेस्ट लाइब्रेरी आपकी पूछी है कौन सी? बिल्कुल सी कौन सी? The library of Congress जो है ये विश्व की सबसे बड़ी क्या है? लाइब्रेरी है आपकी। ऑप्शन नंबर ए राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल दिवस कब मनाया जाता है? When is children day celebrated? Option आपके सामने है और ये किस व्यक्ति की जयंती पर मनाया जाता है? बिल्कुल सही दोस्तों, किस व्यक्ति की जयंती? पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती पर आपकी कब? 14 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? सबसे लार्जेस्ट एपिक आपका पूछा हुआ है, सबसे बड़ा लार्जेस्ट एपिक है कौन? बिल्कुल से कौन? Mahabharata, option number A right रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विशालतम स्तनधारी कौन सा है? लार्जेस्ट मैमल आपका पूछा हुआ है, क्वेश्चन कल भी करवाया था, माफ कीजिएगा सुबह भी करवाया था, बिल्कुल से कौन सा? क्या ब्लू बेल या फिर आपका जो नीली गाय, बस नीली गाय, न्यू बैल भी रख सकते हो, नीली गाय भी याद रख सकते हो, बस नीली गाय ऑप्शन में देखने को मिलेगा, बस नीली गाय से आपको हिंट एक अच्छा सा मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, निम्न में से कौन सबसे बड़ा पक्षी है? ये क्वेश्चन वैसे Static Gk में भी आता है, ठीक है, साइंस में भी आता है, Geography में भी आता है, और आपका और किसी में नहीं आता, ठीक है। अब इससे ज्यादा पूछेगा मैथमेटिक्स में थोड़ी क्वेश्चन पूछेगा कि इसकी लंबाई कितनी होती है, ठीक है। तो विश्व का सबसे बड़ा पक्षी पूछा जाए तो बिल्कुल सही दोस्तों क्या? शतुरमुर्ग, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? सबसे लार्जेस्ट मस्जिद आपकी पूछी है, विश्व की सबसे बड़ी मस्जिद कौन सी है? बिल्कुल सी दोस्तों सबसे बड़ी मस्जिद पूछा जाए तो कौन? मस्जिद अल हरम। मस्जिद अल हरम जो कि मक्का मदीना में स्थित है, ये विश्व की सबसे बड़ी मस्जिद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है विश्व की सबसे ऊंची मीनार कौन सी है? अब मीनारों की बात की जाए तो मीनारें जहां मैक्सिमम आपकी भारत में स्थित है, जिसमें सबसे बड़ी मीनार कौन सी है? दिल्ली की कुतुब मीनार। किसकी? दिल्ली की कुतुब मीनार जो है विश्व की सबसे बड़ी मीनार है। बस क्वेश्चन सिंपल है कि कुतुब मीनार का निर्माण है कुतुबुद्दीन ऐबक ने शुरू करवाया था, इसे खत्म जो है किस, ठीक है, किस मुगल शासक ने करवाया था? जरूर कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताइएगा। ये क्वेश्चन 2021 में पूछा गया है, मैंने नहीं पूछा, एग्जामिनर ने पूछा है, जीडी में पूछा है, तो जीडी वाले जल्दी से बताओ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व की सबसे लंबी दीवार कौन सी है? अब याद रखिए सबसे ज्यादा देश जो सब, ठीक है, ऐसा देश जो सबसे ज्यादा पंगे लेता है कौन सा है? यूएसए है या फिर चाइना है या फिर रशिया है। तो चाइना देश जो है, चाइना देश के साथ जितनी भी कंट्री आपकी लगती है या फिर जितनी भी कंट्रियों की क्या लगती है, बाउंड्री लगती है, तो उनमें क्या है, वो सभी के साथ जो है उंगली दे के रखा हुआ, तो उंगली ना दे कोई, ठीक है, चाइना को उंगली ना करे कोई, तो इसीलिए जो चीन ने क्या कर लिया, चीन की दीवार इकट्ठी कर ली। तो चीन की दीवार कहाँ पर स्थित है? विश्व की सबसे बड़ी दीवार है। वैसे भूलेगा तो किसी के नहीं मुझे लगता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की सबसे अधिक वर्षा होती है कौन से राज्य में या फिर कौन से स्थान पर जो है विश्व की सबसे बड़ी वर्षा होती है, कहां पर होती है? मानसीराम मेघालय में। कहा? मानसीराम मेघालय में सबसे अधिक वर्षा होती है। बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए, विश्व में सबसे ज्यादा कोयला उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे अधिक लार्जेस्ट क्या है प्रोड्यूसिंग कंट्री पूछी गई कि कोयले की कौन है? बिल्कुल सही, कौन? चाइना। कौन करता है? चाइना करता है। ऑप्शन नंबर सी इसका, डी इसका राइट रहेगा। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 16 अक्टूबर एग्जाम में पूछा गया, कोका कोला का खट्टा स्वाद डैश की उपस्थिति के कारण होता है, किस एसिड के कारण होता है? जल्दी से राइट आंसर बताइएगा। बिल्कुल सही, कोका कोला का जो खट्टा स्वाद होता है किसके कारण? फास्फोरिक एसिड। क्या? फास्फोरिक एसिड के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। चलिए next question, important question, Olympic खेलों का आयोजन कितने वर्ष बाद किया जाता है? कितने वर्षों बाद? 4 वर्षों बाद किया जाता है। पहले ओलंपिक या फिर आधुनिक ओलंपिक हुए थे अठारह सौ छियानवे में, अठारह सौ छियानवे, हाँ अठारह सौ छियानवे में हुए थे। और 2020 के जो हुए थे 2021 में हुए थे, ठीक है, 2020 वाले 2021 में हुए थे। कहाँ हुए थे? जापान में हुए थे। जापान में किसने मेडल जीता था? भारत की तरफ जो है किस व्यक्ति ने मेडल जीता था, गोल्ड मेडल जीता था, उसका नाम जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल ला, <laughs> लाला लाजपत राय की मृत्यु कैसे हुई थी? ठीक है, कैसे हुई थी? ठीक है, बंगाल विभाजन, साइमन कमीशन, चोरा चोरी कांड या फिर असहयोग आंदोलन। एग्जामिनर डिपेंड करता है एग्जामिनर किस तरह से आपको क्वेश्चन डाल रहा है, किस तरह के क्वेश्चन आपको कंफ्यूजन कर रहा है। लाला लाजपत राय की मृत्यु जो हुई थी, एक विरोध कर रहे थे, किसका विरोध कर रहे थे? किसका विरोध कर रहे थे? साइमन कमीशन का। किसका? साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे। और साइमन कमीशन का विरोध करते करते ही जो है इन्हें क्या कर दिया, डंडे मारे और डंडे से इनकी जो है क्या होगी, हॉस्पिटल में इनकी मृत्यु होगी। और इन्होंने एक वाक्य करा था, मेरे शरीर पर पड़ी एक एक लाठी जो है अंग्रेजी सेना की या फिर अंग्रेजी साम्राज्य के कील कुछ इस तरह से था। जरूर अगर आपको पता होगा तो जरूर जो है मुझे जो है ठीक है <laughs> कमेंट करके इसका इनका स्लो जो नारा था वो कमेंट करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राइडर कप का संबंध है, Ryder Cup is related to which sports? Option सुनिएगा, टेनिस, बैडमिंटन, गोल्फ या फिर इनमें से कोई नहीं। 98 का जल्दी से राइट आंसर चाहिए, 98 का राइट आंसर करिएगा जल्दी से, बिल्कुल सही। राइडर कप जो है किससे संबंधित है? बिल्कुल सही, कहां से? गोल्फ से आपका संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी राइट और रहेगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सुनिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कौन से राज्य की विधानसभा सीटें सबसे अधिक हैं? यहाँ विधानसभा की बात कर लो, पॉपुलेशन की बात करो, राज्यसभा की बात कर लो, विधानसभा की बात कर लो, विधान परिषद की बात कर लो, बच्चों की बात कर लो, ठीक है, और किसी की बात नहीं करनी। तो सबसे अधिक कौन है बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस यूपी देखना है और चलाना है, यूपी ही इसका राइट रहेगा, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन से पहले आंसर आप सभी को बता, मुझे पता है सब आंसर सभी को पता होगा, पर उससे पहले जो है जल्दी से कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिख दो, लाइक कर दो सेशन को, शेयर कर दो सेशन को, बस कुछ नहीं करना, बस इतना ही करना है, ठीक है। और पसंद आए तो कमेंट जरूर करिए करिए, अपना स्कोर जो है कमेंट बॉक्स का जल्दी से बताइए हंड्रेड में से, ठीक है। सौ विच किन्ने क्वेश्चन सही ने जल्दी से दसा, जल्दी दसा सौ दे किन्ने सही ने भाई, ठीक है। इसका तो सभी को राइट आंसर पता है। ओके, क्या रहेगा? इक्कीस जून। क्या रहेगा? इक्कीस जून इसका राइट आंसर रहेगा। क्या योग दिवस हर साल इक्कीस जून को मनाया जाता है? बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। सिंपल सा क्वेश्चन, ज्यादा फालतू बात नहीं करूंगा, जल्दी से अपना स्कोर बताइए। अगर स्कोर अस्सी, पचासी प्लस है तो अच्छी तैयारी है, अभी भी थोड़ा टाइम है, आप जो है स्कोर नब्बे प्लस या फिर नब्बे भी हंड्रेड भी कर सकते हो, बस मेहनत की बात है, सुबह शाम एक करो, बस सिलेक्शन आपकी आपके पास है, कोई डिपेंड नहीं करता आपके पास कौन है कौन नहीं है। आपका फोकस आपके एग्जाम पर होना चाहिए, ना कि किसी और पर या फिर किसी और के कंपटीशन पर। आपका कंपटीशन आप खुद से होना चाहिए, ना कि किसी और से। खुद से कंपटीशन करोगे तो आपको अपना रोज लेवल पता चलेगा, लो रोज आपका लेवल बढ़ेगा। किसी और से कंपटीशन करोगे तो रोज जो है आप क्या होगे, डिमोटिवेट होगे। उसके चालीस क्वेश्चन सही थे, मेरे पैंतीस क्वेश्चन सही है, उसके तीस क्वेश्चन सही थे, मेरे उनतीस क्वेश्चन सही है। कंपटीशन हमेशा खुद से करिए करो, थोड़ा थोड़ा बढ़ के लेवल आगे बढ़ाओगे तो थोड़ा जो है क्या ना थोड़ा जहर बुरा लगता है ना थोड़ी मिठाई बुरी लगती है, तो थोड़ा थोड़ा करके ही अपना क्या करिएगा, अपना जो है गुजारा करिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने घर वाला ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।